हलो गाइस तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इंडिया में जो एप स्टोर लॉंच हुआ है उसका नाम क्या है एंड उसे किस ने लॉंच किया है और उसे आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को य की बात होती है तो पहला नाम Google Play Store का आता है हर स्मार्ट फोन में पहले से आपको Google Play Store दिया जाता है साधाना सब्दों में कहें तो एप श्टोर के मार्केट में Google अकेला खिलाड़ी है ऐसे में Google अपने हिसाब से नियम बनाता है जिसे हर एक एप को मानने पर मजबूर होना पड़ता है यही बजाए कि Google अपने हिसाब से हर एक एप से चार्ज बसूलता है जिससे एप डेवलपर लंबे वक्त से परिशान है लेकिन अब इस दबबे में कमी हो सकती है क्योंकि फोन पे का नया इंडस एप स्टोर लोंच हो चुगा है जो Google प्ले स्टोर के दबदबे को खत्म कर सकता है वालमार्ट ओंड फोन ने एक नया Android बेस्ट मोबाइल एप्लिकेशन स्टोर में करीब 2 लाख एप मिलेंगे सबस है जहां हर दिन हाजारों की संक्या में मोबाइल एप्स डाउनलोड किये जाते हैं तो गाइस अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप इंडस एप स्टोर को कहा से डाउनलोड कर सकते हैं तो गाइस इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपना Chrome इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा यहां पर आपको डाउनलोड इंडस एप स्टोर का ओप्चन मिलदा होगा आपको इस पर क्लिक करना है इसके बाद आप देख सकते हैं फाइल जो हमारी डाउनलोड होने लगी है थोड़ा सा यहा आपको डाउनलोड वाले उप्चन पर क्लिक करना है यहां पर आपको सबसे उपर इंडस एप स्टोर दिख जाएगा इसके सामने आपको थ्री लाइन दिख जाएंगी आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है इसके बाद इंस्टॉल का ओप्चन आ जाएगा आपको इस पर क क्लिक करना है इसके बाद यहां पर इसे अलाव कर देना है इसके बाद आपको बैक आ जाना है इसके बाद आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है इंश्टॉल होता है थोड़ा सा हमें यहां पर वैय्ट करना है तो आप लोग देख सकते हैं इसके बाद इस्तारा हो अफ़ेट करेंगे इसके बाद कुछ इस तरह सें आज और आज देखा हैं यहां पर आपको अपनी लेंगुज से पैसे इसके बाद continue पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको gmail id देने की जरूर नहीं है आपको अपना phone number यहाँ पर डाल देना है तो चले मैं अपना phone number डाल देता हूँ इसके बाद guys यहाँ पर OTP एक आएगा तो guys आप लोग देख सकते हैं OTP आ चुका है एंड एंटर भी हो चुका है इसके बाद guys आपको continue पर क्लिक करना है इसके बाद guys यहाँ पर आपको अलाव करना है इसके बाद guys आपको बैक आजना है तो guys यहाँ पर यह permission मांग रहा है इस तरह से interface खुल के आ गया यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर game apps जो भी आप download करना चाहें download कर सकते हैं वीडियो गर अच्छी लोगी तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे tips और ट्विक्स के लिए झाल